दोस्तों आज हम बात करेंगे ऐसे पांच hashtag की जिसका आप इस्तेमाल करते हुए अपनी वीडियो को वायरल करवा सकते हैं। बिल्कुल, और कुछ छोटी छोटी गलतियां हैं जो आप वीडियो अपलोड करते वक्त करते हैं, उन गलतियों का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। तो चलिए आइए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं कि वो कौन से ऐसे पांच hashtag हैं जिनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप उनका इस्तेमाल नहीं करते तो आपकी वीडियो ज़्यादा वायरल नहीं होगी। मोबाइल पर चलने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर लें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे।
दोस्तों आपने अपनी tiktok में चले जाना है। यहाँ जाने के बाद आपके सामने जो भी वीडियो आती है, जिस भी वीडियो के ऊपर आप अपनी वीडियो बनाना चाह रहे हैं आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं कि मैं इस वीडियो के ऊपर वीडियो बनाना चाह रहा हूँ। अभी ये आ गई है, एक वीडियो आ गई है, इसके ऊपर अगर आप बनाना चाह रहे हैं वीडियो तो आपने अपने इस साउंड को कॉपी कर लेना है। आपने यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपने यूज़ this sound इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद अब ये साउंड लोडिंग हो रहा है, तो लोडिंग होने के बाद ये फ़ोटो हमारे सामने आ गई है। अब यहाँ पे हमने अपनी जो है ना वो जो भी वीडियो है यहाँ पे शूट कर लेनी है और बैकग्राउंड का हमने खसूसी ख्याल रखना है कि ऐसा ना हो कि देखने वाले को बस वो कहे यार छोड़ इस वीडियो को, दफ़ा करो। तो यहाँ पे करने के बाद हमने अपनी वीडियो शूट कर लेनी है जितने भी देर की आप करना चाह रहे हैं। तो चलें ये पंद्रह सेकंड की वीडियो है, ये हम यहाँ से कर लेते हैं। हम कम से कम सात सेकंड की वीडियो बना सकते हैं, इससे कम वाली नहीं बना सकते हैं tiktok के ऊपर, और ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट की। तो हम इसको बस कर देते हैं। चलें आगे चलते हैं। यहाँ टिक किया है। तो हमारा मोटो ये है कि आज हम ये देखना चाह रहे हैं कि किस तरह से कौन कौन से ऐसे पांच hashtag हैं जिनका इस्तेमाल करते हुए हम अपनी वीडियो को वायरल करवा सकते हैं। तो आपने एक बात का ख़ास ख्याल रखना है वीडियो अपलोड करते वक्त कि यहाँ से आपने वॉल्यूम को पूरा कर लेना है। वॉल्यूम को आप जब पूरा करेंगे सौ के ऊपर तभी आपकी आवाज़ दूसरों के पास सही जाएगी, जैसे कि मेरी आपके पास सही आ रही है। तो यहाँ करने के बाद आपने नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके पास ये इंटरफेस आ जाएगा। तो आप यहाँ पे जो है ना hashtag का इस्तेमाल ऐसे करेंगे। सबसे पहले hashtag आपने इस्तेमाल किया है, जैसे आप इसके ऊपर प्रेस करेंगे तो हैश लिखा हुआ आ जाएगा। आप यहाँ पे कोई भी hashtag लगा सकते हैं, लेकिन आपने कोई भी hashtag नहीं लगाना है। आपने वो पांच hashtag इस्तेमाल करने हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं आपकी वीडियो वायरल करने के लिए। आपने सबसे पहले वो hashtag लगाना है जिसके ऊपर आपने वीडियो बनाई हुई है। तो अगर आपने किसी भी सॉन्ग के ऊपर वीडियो बनाई हुई है तो उस सॉन्ग का नाम लिख ले रहे हैं। कोई भी सॉन्ग चले, ये दिल ये दिल आपका हुआ, आपने इसके दरमियान में स्पेस नहीं देनी है।
ये दिल आपका हुआ। यहाँ से आपको नीचे की तरफ जो है ना वो नज़र आ जाएंगे hashtag के, आप इनमें से कोई भी जो है ना वो लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। यहाँ करने के बाद दूसरा hashtag जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो आपने अपने जो आपकी आईडी है टिकटॉक की वो आपने अपना hashtag लाजमी लगाना है। वो आप hashtag लगाएंगे तभी तो टिकटॉक को पता चलेगा हाँ भी इस बंदे ने भी वीडियो अपलोड की हुई है। तो अगर आप अपना hashtag नहीं लगाते हैं, अपना hashtag कोई भी नहीं बनाते हैं तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा वीडियो अपलोड करने का। आपने जैसे ये मेरा एम एस मोटिवेट है तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो एम एस मोटिवेट आ जाएगा। और तीसरा hashtag जो हमने इस्तेमाल करना है वो है फॉर you. अगर हम फॉर you का इस्तेमाल करते हैं तो तभी हमारी जो है ना वीडियो फॉर you page पे जाएगी। यहाँ हमने फॉर you पे क्लिक कर लिया, फॉर you hashtag हमारा आ गया। इसके बाद जब हमने चौथा hashtag इस्तेमाल करना है वो है टिकटॉक। टिकटॉक का हम इस्तेमाल करेंगे तो इसके बाद जो है ना हम टिकटॉक का इस्तेमाल करने के बाद ही हमारा ये चार hashtag हो गए हैं। पांचवा hashtag हमने इस्तेमाल करना है अपने कंट्री का। जिस भी कंट्री में, अगर हम पाकिस्तान में हैं तो टिकटॉक पाकिस्तान का hashtag लगाएंगे और अगर हम इंडिया में हैं तो टिकटॉक इंडिया का hashtag लगाएंगे। तो ये है एग्जांपल, ये है टिकटॉक पाकिस्तान। मैं पाकिस्तान में हूँ तो टिकटॉक पाकिस्तान का hashtag मैंने लगा दिया है। तो अगर आप इंडिया वगैरह में हैं या किसी भी और कंट्री में हैं तो उसी कंट्री का hashtag लगाएंगे ताकि ताकि जब भी आप वीडियो अपलोड करेंगे तो टिकटॉक को आपकी लोकेशन का पता होता है, उसी हिसाब से उसी ममालिक में आपकी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रमोट होगी। और ये जैसे ही आप वीडियो अपलोड करेंगे, इसको पोस्ट करने के बाद एक आपने ख़ास ख्याल रखना है, वो ये कि आपने अपनी वीडियो को ख़ुद नहीं देखना है। अगर आप अपनी वीडियो को ख़ुद देखेंगे तो आपकी वीडियो कभी भी वायरल नहीं होगी। आपकी वीडियो वहीं पे टिकटॉक उसको रोक देगा, उसको मज़ीद आगे नहीं बढ़ने देगा, फॉर you page पे नहीं चलाएगा। तो आप अपनी वीडियो को एनालिटिक्स के ज़रिए देख सकते हैं, बहुत इजी है। आप अपने अकाउंट को प्रो अकाउंट बना लें और प्रो अकाउंट के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उसका कोशिश करूंगा डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूं, वरना आप मेरी प्रोफाइल विज़िट करके वहां से भी उसको देख सकते हैं। तो जैसे ही आप वहां से इसको प्रो अकाउंट में तब्दील कर लेंगे अपने टिकटॉक के अकाउंट को, तब आप इजीली जाके अपनी एक्टिविटी चेक कर सकते हैं, अपने फॉलोअर की एक्टिविटी चेक कर सकते हैं वहाँ से।